छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव के बीच एक नवंबर से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान खरीदी की शुरुआत हो गई है। सहकारी समितियों में धान खरीदी की तैयारियाँ पूरी कर ली गई है। नए नियम के आधार पर इस वर्ष समितियों में 15 क्विंटल के स्थान पर अब प्रति एकड़ अधिकतम 20 क्विंटल धान की खरीदी की जाएगी। कुल साढ़े छब्बीस लाख से अधिक किसान पंजीकृत हैं। इनके लिए गरीब 2600 केंद्र बनाए गए हैं। विधानसभा चुनाव के बीच बस्तर में तिरपन हजार किसानों ने अपना पंजीयन कराया है। वहीं सतहत्तर धान खरीदी केंद्र बनाए गए हैं, जहाँ किसान फिंगर वेरिफिकेशन करवाकर ही धान बेच पाएँगे। राजनीतिक दलों के द्वारा की गई घोषणाओं के बीच किसानों में भी उत्साह देखा जा रहा है। हालाँकि चुनावी प्रचार प्रसार के बीच धान बेचने के लिए जिला में गिनती की ही किसानों को टोकन दिया गया है। वहीं बीजापुर जिले के कई किसानों ने बताया कि बारिश विलंब होने के कारण धान की कटाई में समय लग रहा है। जिले के कई से धान खरीदी केंद्र में सन्नाटा पसरा हुआ है। जिला खाद्य अधिकारी ने बताया कि बीजापुर जिले के किसान को धान खरीदी शुरू होने की सूचना का प्रचार किया गया, लेकिन अभी तक किसान धान बेचने खरीदी केंद्रों में नहीं आ रहे हैं। हालाँकि इसका कारण कांग्रेस और भाजपा द्वारा की गई घोषणा के माना जा रहा है। भाजपा ने इकतीस सौ रुपए में धान खरीदने की घोषणा की, जिसके कारण किसान कुछ दिन और इंतजार करने के बाद ही धान को बेचने का विचार कर रहे हैं।